हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A fifteen five G phone में आप लोग साइड बैक कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A fifteen five G phone है और इस फ़ोन में आप लोगों को साइड बैक करना है, मतलब जो है यहाँ पर आप लोगों को जो गेस्चर वाला बटन होता है बैक करने के लिए, यहाँ पर साइड से बैक करते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप लोग मिनिमाइज़ भी कर सकते हैं ऐप्स को। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फ़ोन में जो है ये बटन वाला बैक बटन है। तो अगर आप लोगों को जो साइड बैक करना है तो आपको गेस्चर वाला लगाना होगा। तो कैसे आप लोग साइड बैक इस फ़ोन में कर सकते हो, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साइड बैक करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिस्प्ले का, तो इस डिस्प्ले के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेविगेशन बार का, तो इस नेविगेशन बार के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ये बटन्स में सेट है, इसलिए बटन है। अगर आप लोग स्वाइप गेस्चर पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर अभी आप लोग साइड बैक कर सकते हो। मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो मान लीजिए मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ और यहाँ पर से ऐसे करेंगे तो यहाँ पर साइड बैक होने लगेगा। देख सकते हैं साइड से अभी आप लोग बैक कर पाओगे। जहाँ किसी भी एप्लीकेशन किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ करोगे तो साइड से आप लोग इसको बैक कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने अपने हिसाब से जो है यहाँ पर जो भी बटन पसंद आता है साइड बैक या बटन्स, ये आप लोग चेंज कर सकते हो और साइड बैक को लगा सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।